Good morning, all India radio और राज्यसभा के एनालिसिस में आप सबों का स्वागत है। अगर All india radio के अंदर न्यूज़ की बात करें तो दो न्यूज़ है हमारे पास, इंपॉर्टेंट है, डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट देश देशांतर के अंदर ड्राफ्ट model tenancy act 2020 के बारे में बात की गई है, डिस्कस करेंगे। और कल का एक और आर्टिकल हमारा रह गया था वो सीबीआई के बारे में, इसको भी डिस्कस करेंगे। और आज का एक आसियान का आर्टिकल है, उसे हम कल डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। और सॉरी थोड़ा लेट हो गए, चलो मैं कहीं बाहर चला गया था। पहली न्यूज़ जो है हमारे पास, देखो ऐसे यहाँ पर क्या हुआ है, झारखंड सरकार ने सीबीआई जांच के लिए जनरल कंसेंट वापस ले लिया। देखो सीबीआई का क्या है कि सीबीआई किसी स्टेट में जाती है तो उसको जो है सो स्टेट से आदेश लेना पड़ता है। तो यहाँ पर झारखंड सरकार ने सीबीआई जांच के लिए जनरल कंसेंट वापस ले लिया है। यहाँ पर बात की गई है राज्य सरकार की मंजूरी के बिना, मतलब राज्य सरकार की मंजूरी, स्टेट गवर्नमेंट की मंजूरी के बिना सीबीआई जांच और नए केस दर्ज नहीं कर सकेगी। यहाँ पे ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी सुशांत सिंह राजपूत का केस हुआ था और अभी स्टेट गवर्नमेंट जो है सो महाराष्ट्र का बहुत मतलब फाइटिंग चला एक दूसरे का, लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट का इंटरवेंशन होता है तो उसके बाद जो है सो मतलब ये प्रोसेस है। तो यहाँ पर इस तरह की बातें होती हैं। मेनली यही बात है, झारखंड को मिलाकर आठ राज्य वापस ले चुके हैं जनरल कंसेंट। महाराष्ट्र हो गया, मिजोरम हो गया, केरल हो गया, सरकार की वापस ले चुकी है, जनरल कंसेंट से वापस ले चुकी है। और अगर चाहती है ये लोग कि आगे बढ़ें तो यहाँ पर क्या होता है, एक सेकेंड क्या हो गया, हाँ यहाँ पर क्या होता है कि अगर राज्य सरकार वापस ले लेती है तो फिर सुप्रीम कोर्ट हस्तक्षेप करती है, प्रेशर होता है सिविल सोसाइटी वगैरह का। सीबीआई के बारे में थोड़ी सी बात करें तो 1946 में दिल्ली पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक्ट की सहायता से यह बना था। थोड़ा सा गौर करो, ये सीबीआई बना क्यों? ब्रिटिश ने बनाया था, इसलिए बनाया था 1946 में क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था और करप्शन वगैरह बहुत ज़्यादा बढ़ गए थे, तो इन सबको रोकने के लिए इन्होंने बनाया था। और 1963 में सेंट्रल सीबीआई एजेंसी यानी सीबीआई का गठन किया गया, सीबीआई इसको कहा गया। यहाँ पे DSP Delhi establishment police act की सेक्शन 2 में कहा गया है जो यूटी है में क्षेत्रों में अपराधों की जांच करने की सीमा तय करती है, ये इस यूटी में किस तरह का अपराध होगा। और सेक्शन 6 राज्य सरकारों से मिली आम सहमति से मामले की जांच कर सकती है। राज्य सरकार अगर सहमति देती है तो उसकी जांच ये कर सकता है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें तो एक सौ इक्यावन इंची इंच ऊंची प्रतिमा अष्टधातु से बनी, जिसमें मुख्य रूप से तांबे का इस्तेमाल किया गया है। किसका? तांबे का। ट्रैप किया जा सकता है आपको। राजस्थान के पाली में जैतपुरा में, राजस्थान के कहाँ? पाली में जैतपुरा में वल्लभ साधना केंद्र में स्थापित किया गया है। वल्लभ साधना केंद्र, विजय वल्लभ सूरीश्वर जी महाराज, विजय वल्लभ सूरीश्वर श्री महाराज, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं? राजस्थान से। यहाँ पे statue of peace, statue of unity वहाँ सरदार वल्लभ भाई पटेल, और स्टैचू ऑफ पीस, ये ध्यान रखना है आपको।
कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अब ये अगर समझ गए आप स्टैचू ऑफ पीस तो दोनों में डिफरेंस आप बता सकते हो। और भी कुछ था क्या यहाँ पर? नहीं, और भी कुछ तो सातवीं बार वो मुख्यमंत्री बने हैं नीतीश जी, ये कुछ खास नहीं। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। देखो यहाँ पर क्या है कि ट्वेल्थ ब्रिक्स समिट, ब्रिक्स का समिट टोमोरो होने वाला है, मतलब आज कह सकते हो, रसिया द्वारा होस्ट किया जा रहा है। Meeting will be held virtually, जाहिर सी बात है वर्चुअली हो गया, स्टेबिलिटी, सिक्योरिटी की बात, इनोवेटिव ग्रोथ की बात, यही सब होगा, और तो क्या होगा। ट्वेल्थ समिट है ये, यहाँ पर आप ट्वेल्थ समिट आप देख सकते हो। इसमें मुझे एक बात जो बतानी है, ये पेंडेमिक को लेकर के और भी टेररिज्म को लेकर, ट्रेड को लेकर, हेल्थ को लेकर, एनर्जी को लेकर, पीपल टू पीपल एक्सचेंज को लेकर, India will taking over the chairmanship of BRICS. Chairmanship BRICS, India will host thirteenth BRICS summit in 2021। अभी कौन सा चल रहा है? ट्वेल्थ। देखो यहाँ पर ट्वेल्थ है और थर्टींथ जो होगा, जब आप UPSC का एग्जाम दे रहे होगे लास्ट टाइम, तो थर्टींथ में ब्रिक्स जो है सो किसका होगा, कौन होस्ट करेगा? इंडिया विल होस्ट 2021। यही इंपॉर्टेंट होता है बहुत ज़्यादा। बाकी ब्रिक्स तो आपने बहुत बार पढ़ा है। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें तो नेक्स्ट आर्टिकल जो बात की गई है यहाँ पर जो है सो एक सर्वे हुआ है जिसके अंदर एक करोड़ से ज़्यादा जो प्रॉपर्टी है, एक करोड़ से भी ज़्यादा प्रॉपर्टी खाली पड़ी है। किसका? गवर्नमेंट का आप कह सकते हो। इसके पीछे वजह जो बताई गई है, मकान मालिक को यह भरोसा ही नहीं है कि जो प्रॉपर्टी किराए पर देते हैं उसका सही किराया उन्हें मिलता है कि नहीं मिलता है। अब देखो यहाँ पर क्या है कि जैसे किसी को रेंट पर मकान दिया, तो किसी को रेंट पर मकान दिया तो वो कभी खाली ही नहीं करता है, वो कभी जो है सो सीवरेज के लिए लड़ता है, कभी उसका मकान सफाई नहीं करता है, तो मकान मालिक और रेंटर में दोनों में डिस्प्यूट चलता रहता है। तो ड्राफ्ट model tenancy act 2020 इसी को कर्व करने के लिए लाया गया है। अब यहाँ पर क्या होता है कि मान लो कोई रेंटर है, उसका दुकान चल गया बहुत अच्छा, अब चार पाँच महीने बाद वो कहेगा कि अब मकान मालिक कि भैया खाली करो, अब यहाँ रहना नहीं है, तो उसको या तो जेलस समझ लो या फिर ये जो डिस्प्यूट है, ये डिस्प्यूट मकान मालिक और रेंटर के बीच अलग-अलग तरह से चलता रहता है और अनफेयर प्रैक्टिस होती रहती है। टेनेंट, टेनेंट और लैंडलॉर्ड ऐसा करते रहते हैं। तो करना क्या चाहिए? सबसे बड़ी चीज़ तो क्या है कि ट्रस्ट डेफिसिट है दोनों के बीच, दोनों के बीच ट्रस्ट डेफिसिट है। अब देखो कभी कभार ऐसा होता है कि किसी ने मकान किराया पे लिया, पचास हज़ार किराया भी दे रहा है, छः महीने तक वो यहाँ है, लेकिन छः महीने के बाद वो चला गया अमेरिका या यूएसए या कहीं भी चला गया और वहाँ जाकर के रह रहा है और मकान बंद पड़ा है और उसे किराया भी नहीं दे रहा है। अब ये मकान मालिक क्या करे, मकान का रख रखाव भी खराब हो रहा है, सब कुछ खराब हो रहा है। अब ये कोर्ट चले जाएंगे तो कोर्ट के अब चक्कर काटते रहो। तो ये सब जो समस्याएं हैं दोनों तरफ से होती है। तो इस, इसको दूर करने के लिए इसको जो है सो ये सरकार ने लाया है, अभी पब्लिक डोमेन में ही रखा गया है। पब्लिक डोमेन यहाँ पर देख सकते हो, पब्लिक के सामने रखा गया है। इस ड्राफ्ट में क्या कुछ खास पहलू है इसी के बारे में अभी जो बताया वही सारी बातें की गई हैं। तो एक ग्लिम्स आगे और आएगा तो और डिस्कस करेंगे। तो आज के डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you.